देश के पहले समलैंगिक जज चुने जाने पर छाई खुशियों की लहर, farhan akhtar ने किया ट्वीट। नमस्कार, मैं गुरलीन और आप देख रहे हैं news 28। अगर मैं बात करूं बीते कुछ सालों की तो आप सभी इस बात से वाकिफ होंगे कि 6 सितंबर 2018 को कोर्ट ने धारा 377 के तहत समलैंगिक संबंधों को वैध करार कर दिया था। जी हाँ, वरिष्ठ वकील Saurabh Kirpal दिल्ली के उच्च न्यायालय के अगले न्यायाधीश हो सकते हैं। supreme court collegium ने इस बात की सिफारिश की है कि Saurabh Kirpal को दिल्ली के उच्च न्यायालय का जज बना दिया जाए। Chief justice N V Ramana की अध्यक्षता वाले कोलेजियम ने 11 नवंबर को एक बैठक में इस बात की सिफारिश की है। कोलेजियम के इस फैसले पर farhan akhtar ने एक ट्वीट भी किया है। ऐतिहासिक दिन supreme court collegium ने Saurabh Kirpal को दिल्ली उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में चुना है। सेक्सुअल ओरिएंटेशन पर नहीं बल्कि योग्यता पर ध्यान देने और दिमाग को संवेदनशील बनाने की दिशा में यह एक बड़ा कदम है। जो आज पहला है वह कल सामान्य होने की उम्मीद है। कुडोज। बता दें कि ऐसा पहली बार हुआ है कि जब अदालत ने खुद को ट्रांसजेंडर बताने वाले व्यक्ति को जज बनने की सिफारिश की है। supreme court 4 बार सौरभ के नाम को टाल भी चुका है। तो आपको क्या लगता है supreme court के द्वारा लिया गया यह फैसला कितना सही है और क्या यह फैसला डिस्क्रिमिनेशन की ओर बढ़ावा देता है? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अपने विचार बताएं। तब तक के लिए नमस्कार।